Friends, welcome to my channel Nutan Jha's vlogs and kitchen. Friends, मैं आज बना रही हूँ वेज नूडल्स। तो उसके लिए लिया एक बाउल गाजर चॉप्ड किया हुआ, एक दो प्याज चॉप्ड किया हुआ, पत्ता गोभी चॉप्ड किया हुआ, बीन्स चॉप्ड किया हुआ, और सबको लेकर मैं उसमें चार पाँच बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डाली हूँ और उसके बाद आधा कप मैदा इसको डाल दी हूँ। इसके बॉल बनाऊँगी मैं। और एक बड़ा चम्मच सोया सॉस, ये चिंग्स रेड चिली सॉस है, ये एक चम्मच, और नमक स्वाद अनुसार, ये बॉल के अनुसार मैंने नमक डाला है। और एक मुट्ठी ये स्प्रिंग ऑनियन है, हरा पत्ता, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह धनिया की पत्ती डाल सकते। इसको अच्छे से मिलाएंगे तो इस सारी सब्जियों से पानी रिलीज करेगा, तो और जो थोड़ा मोड़ा लगेगा तो उसमें दो तीन चम्मच डालकर मैं इसको गूंद ली हूँ। और उसके बाद ये बॉल बनाकर मैं डीप फ्राई कर ले रही हूँ। उसके बाद इधर कढ़ाई चढ़ा दिया है, उसमें दो तीन चम्मच तेल डाले हैं, दो चम्मच चॉप्ड किया हुआ गार्लिक यानी लहसुन, एक चम्मच चॉप्ड किया हुआ हाँ, ये अदरक, और एक चम्मच हरी मिर्ची बारीक बारीक कटी हुई है। आप कम ज़्यादा अपने अनुसार कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा भूनेंगे, बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। अब मैं इसमें थोड़े से गाजर डाल दी हूँ, लगभग एक दो चम्मच, एक बड़े चम्मच बीन्स। सब्जियां आप अनुसार डाल सकते हैं अपने अनुसार। ये दो तीन चम्मच पत्ता गोभी, इसे भी चॉप्ड करके रख लिया था, चार बड़े चम्मच है, पत्ता गोभी डाल दिया। ये ग्रेवी के लिए है फ्रेंड्स, इसकी मैं ग्रेवी बनाऊंगी इसलिए थोड़ा थोड़ा डाला है, बाकी के मैं बॉल्स बनाऊंगी। अब स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है ग्रेवी के हिसाब से। एक बड़े चम्मच सोया सॉस, ये चिली सॉस डेढ़ चम्मच है ये, डेढ़ छोटे चम्मच डाला है और विनेगर एक छोटे चम्मच। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और सारे जो है वो हाई फ्लेम पर बनेंगे। ये मैंने घर में कश्मीरी मिर्च को भिगो कर रात भर पीस लिया है। तो आप चाहें तो इसकी जगह शेजवान सॉस डाल सकते हैं। मैं हमेशा इसी को यूज़ करती हूँ। कलर बहुत अच्छा आता है इसका, कश्मीरी मिर्च का। तो देखिए, वो उसको मैंने भून लिया। उसके बाद क्रंचीपन के लिए मैं एक चम्मच, सॉरी, एक मुट्ठी लंबे लंबे कटे हुए पतले पतले शिमला मिर्च डाला है। थोड़े से पत्ता गोभी डाले हैं और थोड़ा सा गाजर डाली हूँ। तो ये अलग अलग दिखेंगे ग्रेवी में, बहुत अच्छे लगेंगे। बहुत टेस्टी बनेगी फ्रेंड्स, देखिएगा। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से। इसको हल्का सा भूने, उसके बाद ये दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर को घोल लिया है थोड़े से पानी में, इसको अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद अब मैं इसमें तीन कप पानी डाली हूँ और इसको बॉईल होने देते हैं और इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। और जितने भी सब्ज़ी हमने बनाई है सब हाई फ्लेम पर पकाना है। तो ये देखिए मैं बता रही हूँ आपको, इसमें मैंने एक कटोरी कश्मीरी लाल मिर्च लिया है और आधा कटोरी नॉर्मल लाल मिर्ची को लेकर रात भर भिगो दिया था, या फिर आप गर्म पानी में दो घंटे के लिए भिगो लें और उसके बाद इसको इसमें लहसुन डालकर पीस लें और थोड़ा विनेगर डालकर। तो मैं इसी को बनाती हूँ और इसी को यूज़ करती हूँ, आप भी बनाएं, वरना इसकी जगह आप शेजवान सॉस का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमारा इसमें बॉयल आने लग गया है। मैं इसको कंटिन्यू चलाती जा रही हूँ। तो अब मैं इसमें एक मुट्ठी वो स्प्रिंग ऑनियन डाल दी, हरे प्याज के पत्ते। मुझे जितना गाढ़ा रखना था गाढ़ा रख लिया है, उसी अनुसार मैंने डाला है। तो मैं जैसे बना रही हूँ उसी हिसाब से बता रही हूँ अपना मेज़रमेंट, कम ज़्यादा आप अपने अनुसार कर सकते हैं। ये मैंने सारे बॉल्स को बना कर रख लिए हैं। तो ये जो मैंने ग्रेवी रेडी की कि ये हो गया हमारा, तैयार हो गया है। तो जब भी आप इसको सर्व करें तो अभी डालें नहीं इसमें, वरना सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ग्रेवी निकाल लें, उसके बाद ऊपर से इसको डाल दें ऊपर से ये बॉल्स को। तो ये हमारा रेडी हो गया फ्रेंड्स। तो कैसी लगी हमारी वीडियो? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें। इसके साथ ही वीडियो का करते हैं एंड। बाय।